इस वीडियो को sponsor किया है 10HourShare के reboot software ने इस एक software की मदद से आप अपने iPhone की 50 डिफरेंट तरीके की problems को कर सकते हो solve बहुत ही कमाल का software है अगर आप downgrade करना चाहते हो अपने software version को आप इस software की मदद से कर सकते हो अगर आपके iPhone की screen जो है वो on नहीं हो रही है या backup आप करना चाह रहे हो iCloud से iTunes से वो backup में कोई error है तो सारी ही चीजें आप इस एक software से fix कर सकते हो अगर यह software download करना चाहते हो तो description में है link कौन से iPhones में support करेगा iOS 14 अगर जानना चाहते हो तो यह वाली वीडियो को देखो बिल्कुल end तक और वीडियो को start करने से पहले एक दो बाते कर लेता हूँ यहां पर आपको timeline देख रही होगी जहां से यह video start होगी अगर आप iOS 14 के बारे में ही जानना चाहते हो तो यहां पर मैं काफी time ले रहा हूँ आजकल क्योंगी काफी चीज़े मैं setup कर रहा हूँ और यहां पर मेरे पास है Elgato का 4K60 S Plus वर्जिन यह एक capture guard जिसको मैं streaming के लिए यूज करूँगा तो यहां पर कोई भी अगर YouTube streamer है Twitch streamer है तो प्लीज मुझे Instagram के ऊपर contact करो मेरी ID है आपसे मैं 101 वीडियो कॉल करूंगा और वहां पर मुझे कुछ आपसे बाते भी पूछने है streaming के बारे में तो अगर कोई भी streamer मुझे देख रहा है तो प्लीज मेरी Instagram ID पर मुझे DM करो मेरी Instagram ID है I am happy ऑजला स्क्रीन के ऊपर आपको मेरा Instagram handle देख रहा होगा और उसके साथ ही दूसरी चीज के ऊपर मैं काम कर रहा हूँ वो है Lenovo का Yoga Laptop 14 इंच Laptop है यह और काफी महगा Laptop है एक लाग 30,000 के आसपास इंडिया में इसका प्राइस है तो इसके रिव्यू के ऊपर भी मैं काम कर रहा हूँ तो यह 2-3 चीज़े हैं जो main main है जिनके ऊपर मैं अभी लग चाहे मां iPad की बात करूं Mac की बात करूं watch की बात करूं हर तरीके का जो उनका OS है वहाँ पे हमें उनके updates मिलते हैं हर साल और यहां पे कुछ hardware भी release हो सकता है जिनके rumors आ रहे हैं कि iMac definitely हो गई होगा तो यह तो 22 तारीक को ही पता चलेगा कि कौन सा hardware release होता है अगर मैं इंडिया पे भी आपसे हाथ जोड़ के request कर रहा हूं जितने भी मेरे viewers है 22 तारीक को announce होगा और 22 तारीक को ही beta version जो developers के लिए होते हैं जो लोग apps बनाते हैं जो उनके उपर काम करते हैं उनके लिए जो beta version होता है वो release हो जाएगा और बहुत सारे YouTubers उसके उपर वीडियो बनाएंगे त आपके phones में क्योंकि beta version के अंदर बहुत सारे bugs होते हैं कई चीज़े अच्छे से काम नहीं करती हैं इसलिए उनको developers के लिए रखा जाता है तो beta version के अंदर वो सारी चीज़े टेस्ट करते हैं और जब perfect हो जाती है उसके बाद ही हमें मिलेगा September में तो please beta version डाउनलोड मत करना यह मेरी request है और मुझे पता है मैं जितना mercy मना करने हूं जिस चीज़ के लिए मना करते हैं उसको सबसे पहले लोग करते हैं बट जो लोग एक अच्छे experience चाहते हैं उनको September तक वेट करना चाहिए मैं सिर्फ आपको बता सकता हूं इतनी ही मेरी duty है follow करना या ना करना आपके iPhone 6S Plus iPhone SE जो 1st generation दा वहां से लेकर उपर जितने भी फोन है 7, 7 Plus 8, 8 Plus 10R, 10S, 10S Max, 10, 11, 11 Pro, 11 Pro Max यह सारे ही फोन में हमें iOS 14 मिलेगा और यह मैंने सारे इसलिए गिनाये हैं कि अगर मैं ऐसा बोल दूँगा कि 6S और उससे उपर तो बंदे फिर comment करते हैं कि 10 को मिलेगा 10R को मिले हैं आपको और लिस्ट की ही अगर हम बात कर रहे हैं तो यहां पर जितने भी लीक्स हैं जितने भी reputable यहां पर sources हैं सब ने यहां पर confirm किया है कि iOS 13 में जो हमें लिस्ट मिली थी devices की जो यहां पर supported devices थे iOS 13 में वही same devices रहेंगे iOS 14 के अंदर भी पर यहां पर कुछ लोग यह भ आइस को ही पता चलेगी जब actual event होगा अभी चाहे मैं अपनी बात करूं या किसी और यूट्यूबर की कोई भी जो भी वीडियो बना रहा है iOS 14 से related वो सब लीक से related ही वीडियो बना रहे हैं कंपैटिबिलिटी आपको बता दी है और अब आता हूँ मैं फाइनली फीचर के उपर क्योंकि मुझे भी अच्छा नहीं लगता है कि चीज बार बार रिपीट करना सबसे पहले फीचर की अगर मैं बात करूं तो वह होगा सफारी से related जो हमारा browser है default जो हमें Apple की तरफ से मिलता है वहां पर बेल्ट-इन ट्रांसलेटर आपको मिलेगा जहां पर अभी हमें क्या करना पड़ता है अगर हमें कोई website ट्रांसलेट करनी है तो बहुत सारे software हमें मिल जाते हैं बट अब सफारी के अंदर ही आपको बेल्ट-इन ट्रांसलेटर मिले अगर यह चीज बाइस को नहीं मिलती है तो मैं इसके लिए दोशी नहीं हो यह जो लीक से मार्केट में वह आपको मैं बता रहा हूं दूसरे फीचर की अब अगर मैं बात करूं तो वह होगा iCloud Keychain अगर आपको नहीं पता iCloud Keychain क्या है iCloud Keychain के अंदर आपके जितने भी passwords हैं iCloud Keychain जो है इसके features अभी काफी limited है तो जात तर जो users है वो paid application यूज करते हैं जैसे last pass हो गया one password हो गया बट अब यहां पे iOS 14 के अंदर iCloud Keychain भी smart होने वाला है यहां पे काफी सारे नए features मिलेंगे जिन में से सबसे खास होगा password repeat वाला feature जहां पे अगर आप एक ही password को बार बा यूज करने वाले हैं हम सब और मैं तो future में अभी से देख रहा हूं कि इसको बहुत जादा यूज करने वाला हूं वह है Clips Clips के अंदर आप किसी भी application को बिना download किये try कर सकते हो अगर आपको पसंद है तो ही आप उसको download करो अगर आप download किया बगार यूज करना चाहते हो त जब download हो जाता है मैं लगता यह क्या कर दिया इसको नहीं करना चाहिए तो वह चीज जो है वह अब यहां पे आपको फेस नहीं करनी पड़ेगी क्यूंकि अब आप application को download करने से पहले ही try कर सकते हो तो यह जो फीचर्स है Clips वाला यह मुझे काफी जादा अच्छा लगा आ अगर आइफोन की बात करें तो आइफोन में अभी तक हमें जो एप्स हैं वो ग्रिट व्यू में ही मिलती है लिस्ट व्यू में नहीं मिलती है वा डॉंट नो क्यों लोगों को लिस्ट व्यू में चाहिए बड़ोग भी दिमांड कर रहे थे तो वह iOS 14 में होने वाली है बहुत कॉमेंट करने वाले हैं कि यह तो कब से है यह तो तब से है और जो भी है चलो iOS 14 में मिल रहा है वो है डीफॉल्ट एप जैसा कि हमें Mac के अंदर मिलता है या Android में मिलता है आप अगर ब्रावजर सेलेक्ट करना चाहते हो तो मान लीजे आप Safari नहीं यूज करना चाहत बहुत सारे लोग हैं जो यहां पे Chrome यूज करते हैं और कोई भी उसमें गलत चीज नहीं है क्योंकि Chrome बहुत ही कमाल का ब्रावजर है तो अगर आप अपनी फेवरिट अप्स को डीफॉल्ट एप बनाना चाहते हो iOS के अंदर तो अभी तक पॉसिबल नहीं था बट आप आप उसको करते हो जैसा अप स्क्रीण शोर देख सकते हो अपनी स्क्रीन के उपर यह अप ग्रेडियंट अपने पसंद का पड़ सकते हो ओ ऑप इसारे फीचर्स मिलें गए और साथी साथ यहां पे अब आपको मेलेगा मिलेगा खलेक्जं वाला फीचर जहां पर आप अप वाली है iOS 14 के अंदर और लास्ट में अगर मैं लीक की बात करूँ तो यहां पे fitness app एक नहीं आने वाली है अभी हमें जो health app मिलती है उससे अलग एक dedicated fitness app मिलने वाली है जहां पे जो leaks है वो यह गहरे हैं जहां पे कुछ exercises वगएरा हम कर सकते हैं और भी fitness related features यहां पे मिलेंगे अब यह क्या होगी एप obviously fitness से related है तो exercises होंगी diet हो सकती है या आप log बगएरा रख सकते हो calories काउंट कर सकते हो ऐसा ही कुछ होगा इस app के अंदर बट जादा detail मुझे नहीं मिले इंटरनेट के उपर और यहां पे कुछ और चीजों की अगर मैं बात कर लूँ तो split view को ले के काफी जादा leaks थे बट अब वो भी मैंने जितना पड़ा है वो सब यही कह रहे है कि split view हमें नहीं मिलेगा iOS 14 में इससे पहले मैंने एक और वीडियो बनाई थी call recording वाली तो call recording का screenshot यहां पे काफी जादा वाइरल हुआ था इंटरनेट के उपर बट वह भी बात में पता चला कि सिर्फ Apple के employees के लिए है public को वो चीज नहीं मिलेगी और लास्ट में में बात करता हूँ home screen widgets की जैसा आप screenshot देख रहे है अपनी screen के ऊपर यह December 2019 से वाइरल हुए थी पे कि iOS 14 के अंदर हमें यह मिलेगा बट जॉन प्रफॉसर ने फिर बात में बताया कि ऐसा कुछ भी नहीं है यह Apple employees internally use कर रहे है बट Apple यह वाले फीचर को टेस्ट कर रहा है शायद iOS 15 में मिले बट iOS 14 के अंदर हमें जो home screen widgets वाला feature है वो नहीं मिलने वाला और यह थे सारे के सारे leaks iOS 14 से related I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी कौन सा feature आपको पसंद आया है इन सारे ही leaks में से प्लीज मुझे बताओ कॉमेंट्स में अब वीडियो को यहीं पर करता हूं अब आपसे मिलूंगा next वीडियो में तब तक के लिए टेक है बबाई